असलाम लेकुम वरहमतुल्ला आज आप लोगों के सामने यह जो हम घर लेके आई हैं यह है बिस्मिल्ला होसिंग सुसाइटी में और यह दस मरले का घर है जो के अवेलेबल है यहां पे और इसकी जो फ्रेंट है इसका फ्रेंट जो है 35 है ठीक है और यह आप रोड देख सकते हैं इसके बाद बड़ा खुबसूरत सा गेड इसको लगा हुआ है और फिर यहां से हम इसके जब एंटर होते हैं तो यह एक वाइट सा आपको गिराज मिल जाता है जो के गाड़ी के लिए है और इसके बाद आपको इस साइट पे एक गैलरी मिल जाती है जिसमें इस वक्त इसको किसी भी चीज के लिए अड़ेस्ट कर सकते हैं और उसके बाद इसके साइट पे एक फोर तो फाइफ फिट के गैलरी है जिसमें आपको दिखा सकते हैं अंदर जाके यह किचन है जिसकी पेंटिलेशन भी यहां से और गैलरी जो है वो दोनों तरफ है मतलब बैक साइ पर फि DA रहरी है इसलिए आप लोगो ज्यादा तरीके से क्लिएर हो जाएगा कि क्या-क्याचीज जो है वो किस तरीके से यूज हो रही है सो आम इसके अंदर जाने की बात करते है यहां पर एंटर होने की लिए दो Ňसके और बड़े कुप्सूरत से दूढ़े होई है शो तो अमने जब एंटर होना है तो बड़ा खुब्सूरत सा यह गेण है जिसमें हम एंटर होते साथ ही यहां पर आपको नेक्स फ्लोर पर जाने के लिए आपको सिडियां मिल जाती है इसके बाद सिडियों के बिल्कुल साथ ही एक अटैच बात है जो कि मैं आपनों को दिखा सकता हूं यह एक अटैच बात है जिसमें कम्प्लीट टाइलिंग होई भी है और इसके बाद हम यहां से ड्राइंग होते हैं और जिसमें आपको एक यहां पर बैठने के लिए यह आपके पास सारा अवेलेबल है और इसके बाद जो है देख सकते हैं इसकी जो आपके पास सीलिंग है वो आप देख सकते हैं खुबसूरत सी सीलिंग होई भी है और इसके बाद यह ड्राइंग रूम है बिसीक को ideas लिए हो जाएगा कि यहां पर पहली ही family रह रही है यह देखें यह वाल और यह TV वाल जो है और इसके बाद यह एक दो bedrooms है और इस तरह first bedroom जो है वो यह जिसमें बहुत खुबसूरता वाल पेपर लगा हुए और इसमें भी ceiling जो है यह आपके सामने में यह इसका door है और यह इसकी cupboards है जो के wooden और यह इसका attached बात है जिसमें proper tiling होई भी है और आप से रामेक्स भी देख सकते है और इसके में भी ceiling होई भी है उसके बाद next इसका जो room है वो है बिलकुल इसके साथ ही same उसी तरह यहां पर भी आप देख सकते हैं यह एक room है इसमें भी cupboards है और इसके साथ भी attached बात है जिसमें proper tiling होई भी है और इसमें भी ceiling होई भी है और सबसे मज़ेगी बात जो नजर आई है वो इसमें कहीं पर भी same नजर नहीं आई हो जाए इसके बाद हम इसका kitchen अगर देखते हैं हमें guide कर रहे हैं यह इसका kitchen है जिसमें और प्रॉपर अमरीकन kitchen जो है वो बना हुआ है आप देख सकते हैं इस तरीके से इसका और इसकी ventilation जो है वो back side पर जो gallery आपको दिखाई थी वहां पर है जो next अब हम चलते हैं उपर floor पर जो चलें बहीं में guide कर रहे हैं यह दिखा दिये बहुत बहुत खुब्सूर सी टाइलिंग होई भी है शेडियों के उपर आप देख सकते हैं इसके बाद हमारे पास यह ग्राउंड फ्लोर के बाद फास फ्लोर आ जाता है जिसके आप देख सकते हैं यह यहां से व्यू है भाहर का सारा यहां से आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा बहुत जबरदर्स मतलब खुली-खुली रोड्स हैं डिस्पेल आउस सुसाइटी की और बहुत जबरदर्स सुसाइटी है जो के विजिट लाजमी करनी चाहिए और यह इसका जो है हम लोग इस टाइम आप इसके अंदर एंटर होते हैं और यहां से आप सेम उसी तरीके से आप एंटर होते हैं तो अब एक टीवी लाउंट टाइप का आपको मिल जाता है और इसमें भी किचन है ओपन किचन तो यहां प्वी सेम कैबिट्स कैबिट्स बने हुए और चट पे सीजिंग जीगी है और इसके बाद यहां से हम चलते हैं बेड्रूम आ जाता है तो यह आप बेड्रूम के तोरब भी उसरेट सकते हैं यहां पर फिलाल इनोंने समान रखा हुआ है इसके साथ भी एक अटैच बात है हर कमरे के साथ अटैच बात अवेलेबल है यह वेंटिलेशन है और इसके बाद इसके साथ यह रूम आ जाता है लेकिन इसमें इसमें भी नहीं है फ़ैमिल भी विसी य दोनों रूम यह बंद आए में यहें खुला इस में है और इसमे घुलेरिडल मिल जाता आपको अ को इसके बाद यह एक और बेड्रूम आ जाता है यहां पर जिसमें बहुत खुबसूरत से आप देख सकते और ऑ्र बहूं सिसम का यह आ जाता है इसके साथ भी अटैच पाथ अवेलेबल है नेक्स्ट इसके छट का विजिट कर लेते हैं एक चलें तो यह सारी जो है यह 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 स्टोरूम भी उस कर सकते हैं और यह गैलरी टाइप है मतलब यहां पर मैंने ज़्यातर लोगों को देखा है कि ऐसी जगह पर अपने परिंदे वगयरा रखे होते हैं तो यह एक खुली सी आपको च्छत मिल जाती है सबसे उपर जिस पर प्रॉपर टाइलिंग होई भी है मार्बल की मार्बल लगा हुए और इसकी जो साइड बॉल है उस पर ग्लास लगा हुए और सबसे टॉप से आप देख सकते हैं प्रॉपर इसका दोनों रोड आपको जो के बहुत चोड़ें नदर आ रहे होंगे आपको डबल रोड और यह था यह प्रॉपर व्यू था इस इसकी डिमांड जो है इसकी डिमांड धाई 2.5 करोड है और लोकेशन के लिहाज से बहुत जबरदस प्रीमियम जगह पे यह वाक्य है तो विजट करें आप लोग लाजमी नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगं को मैं इस घर के ओनर का फॉन नंबर दे दूँगा और ब लोगं को बता दिये होप आप लोगं को वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए